Bhai Dooj के लिए मैं अच्छी से रेसिपी लाई हूँ। तो यहाँ पे देखिए गुलाब जामुन, जिस भाई को गुलाब जामुन पसंद है वो बहुत ही आसान से आप लोग बना सकते हैं। इसमें आप लोग को न खोआ की ज़रूरत है, नहीं ये मैदा की ज़रूरत है, नहीं छेना की ज़रूरत है। ये एक सीमा पाउडर आती है, बना बनाया हुआ आती है, तो इससे आप गुलाब जामुन बहुत आसान से बना सकते हैं। तो ये देखिए ये वाला पैक जो है ये सीमा पाउडर का है, इससे गुलाब जामुन बनता है। इसमें सब कुछ मिक्स रहता है, इसमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ इसमें आप ये थोड़ी सी इलायची पाउडर मिला दें, बाकी सारा चीज़ इसमें मिक्स रहती है। तो इसमें अगर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसे पहले अच्छी तरह से हाथ से भी मिला लेना है, क्योंकि जहाँ तहाँ ये ढेला जैसा हो जाती है पैकेट में। और इसे दूध में सानना है, और दूध भी ठंडी होना चाहिए, गर्म दूध में नहीं सानना है। तो देखिए इस तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ और इसे मैं ठंडा दूध में सानूंगी, क्योंकि गर्म दूध में अच्छी नहीं बनेगी और ठंडे दूध में अच्छे से बन जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ थोड़े थोड़े लेकर, थोड़ी थोड़ी दूध लेकर इसे सानना है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा लेके सानना है। और गाइस बहुत ही इसे मसलना पड़ता है, अच्छे से मसल मसल के इसे साने। और अच्छे से अगर ये बन गई तो बहुत टेस्टी लगती है और आसान भी है। आपको न खोआ मंगाने का झंझट है, नहीं आपको मैदा मंगाने का झंझट है, और नहीं आपको छेना मंगाने की झंझट है। तो इस तरह का रेसिपी भाई दूज में आप लोग बना सकते हैं। तो ये मैं रेसिपी आप लोग को भाई दूज के लिए लाई हूँ। तो आसान से इसे घर पे बना लें और भाई दूज का त्यौहार अच्छे से मनाएं। तो देखिए इसे मैं थोड़ी थोड़ी करके सान रही हूँ। तो <clears throat> मेन इसमें गाइस सानना ही एक ये कला होती है कि ये अच्छे से अगर सना गया तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इसे मसल के मस सानना है। और जब आप कढ़ाई में इसे छानेंगे, छोटा से बड़ा हो जाएगी, तो मानिए कि आपका गुलाब जामुन बहुत टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट बनने वाली है। तो देखिए इस तरह से थोड़े थोड़े करके मैं सब सान ली हूँ। और गाइज अगर ये मेरी वीडियो पसंद आती है भाई दूज के स्पेशल, तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी। और और वीडियो को फुल देखिएगा, वीडियो को फुल देखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और अगर प्लीज़ गाइस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। और अभी इतना आप लोग मुझे हेल्प किए हैं, 110 मेरा सब्सक्राइबर हो चुका है, तो मैं यही आशा करती हूँ कि आगे भी आप लोग हेल्प कीजिएगा और ऐसे ही आप लोग सपोर्ट कीजिएगा। और ऐसे अगर आप लोग सपोर्ट करते रहिएगा तो मैं आगे बढ़ूंगी और आप लोग के सपोर्ट के बिना मैं आगे नहीं बढ़ूंगी गाइस। तो मुझे आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये डो रेडी है। तो इसे मैं 10-15 के मिनट के लिए छोड़ देती हूँ, क्योंकि डो जब तक अच्छे से थोड़ी सी फूल जाएगी तो और अच्छी बनेगी। और यहाँ मैं इसके लिए चाशनी रेडी कर रही हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैं ये एक केजी के लगभग चीनी डाली हूँ, एक केजी के लगभग क्या एक केजी मैं डाली हूँ। और इसमें मैं एक गिलास पानी डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि मुझे चाशनी बनाना है। तो एक गिलास मैं पानी इसमें ऐड की हूँ और इसमें थोड़ी सी मैं इलायची पाउडर भी ऐड कर दूँगी अच्छे फ्लेवर के लिए। और इसे मैं साफ़ करने के लिए देखिए यहाँ पे मैं थोड़ी सी दूध डाल रही हूँ। दूध डालने से गाइस ये क्या होता है, चाशनी साफ़ हो जाती है। तो देखिएगा इसका गंदगी कैसे निकल रही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कि इसका गंदगी जो होती है वो किनारे से निकल जाती है, बहुत आसान हो जाती है निकालना दूध डालने से। तो देख सकते हैं आप लोग किनारे में कितनी गंदी हो गई, इससे चाशनी साफ़ हो जाती है और कलर भी अच्छी आती है। तो इसलिए आप लोग चाशनी साफ़ करने के लिए थोड़ी सी दूध डाल दें तो ये चाशनी बहुत ही देख सकते हैं कलर कितनी परफेक्ट आई है। तो चाशनी को दूध डाल के साफ़ कर सकते हैं। और गाइज आप लोग वीडियो में बने हैं तो फुल तक बने रहिएगा, आधा मत देखिएगा। और यहाँ पे चाशनी देखने के लिए ये हाथ से चिपचिपा होनी चाहिए, धागा हो, तार होनी चाहिए। इसका जो चाशनी होती है वो गाढ़ा होती है। तो मेरी चाशनी रेडी हो गई है। तो देख सकते हैं यहाँ पे डो जो है इसे भी मैं थोड़ी सी फिर से मसल के सान देती हूँ, क्योंकि थोड़ी सी ये ठंडा के मौसम में थोड़ी सूखी सूखी हो जाती है डो। तो उस उस पर से तो मैं रिफाइन लगा दी थी, पर थोड़ी सी मैं और सान देती हूँ क्योंकि इससे सॉफ्ट बनेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं पहले इसकी लोई रेडी कर लेती हूँ। तो गोल गोल करके मैं आप लोग को दिखाती हूँ। इसे मैं सारा जितना भी डो मैं सानी हूँ सबका गोल गोल कर लूँगी।
तो देख सकते हैं गाइस, इस तरह का एक साइज़ में आप बना लीजिए और बना करके इसे फ्राई कीजिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा डो रेडी हो गया गोल गोल का और कढ़ाई गर्म हो चुकी है। तो इसमें मैं देखिए डालने पर इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा डालिएगा तो आपका ये जो काला जामुन है वो आपका फैलेगा नहीं। इसलिए इतना जो आधा कढ़ाई मैं इसमें रिफाइन डाली हूँ तो इसमें आठ से दस, आठ से दस मैं डाली हूँ, क्योंकि कढ़ाई छोटा है, बड़ा नहीं है, और ज़्यादा मैं डालूँगी तो ये जल्दी मतलब फैलेगा नहीं। और ये जो कढ़ाई है वो गोल वाला है तो इसमें ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। अगर जलेबी वाला कढ़ाई रहे तो उसमें ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कलर कितनी परफेक्ट आई है। तो इसे मैं एक थाल में निकाल लेती हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं और फिर से मैं डाल दी हूँ। तो इसे मैं क्या करूँगी कि चाशनी में डाल दूँगी। तो देख सकते हैं गाइज, ये चाशनी में मैं डाल दी हूँ और थोड़ी सी मैं चला दूँगी कि मैं फ्राई करते जाऊँगी और चाशनी में डालते जाऊँगी। इससे क्या होगा कि ये जो चाशनी जितना भी है ये डो, तो देख सकते हैं कितनी अच्छी गुलाब जामुन बन के रेडी है। तो <coughs> आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मेरी रेसिपी कैसी लगी और आप लोग को आगे की रेसिपी क्या चीज़ चाहिए, तो मैं वही रेसिपी डालूँगी। और तब तक के लिए मैं अगले मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।